नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Rlbaarjournalist पर। इस समय हम लोग मौजूद हैं वीरांगना नगरी झांसी रानी लक्ष्मीबाई जी के किले के बाहर। इस समय हम लोग हैं, अंदर का नज़ारा भी आप लोगों को दिखाएंगे और ये बताने का आज भी प्रयास करेंगे कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद आज भी ये किला कितना सुंदर है। अठारह सौ सत्तावन में महारानी लक्ष्मीबाई ने अंग्रेज़ों के खिलाफ जो लोहा लिया, किसी भी कंडीशन में हार को नहीं माना और लड़ती चली गईं और इस देश के लिए अपने प्राणों का बलिदान दे दिया। और आज उन्हीं रानी के किले में हम लोग आए हैं और ये किला मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा थोड़ा फिल्मा दें, चारों तरफ कितनी सुंदरता को बटोरे हुए है और यहाँ पर लोग आते हैं और ये रात का समय है, रात में तमाम लोगों का यहाँ आना होता है और इस किले को देखने के बाद वो लोग जो यहाँ पर आते हैं वो इस किले की सुंदरता का नज़ारा यहाँ पर देखते हैं। महारानी लक्ष्मीबाई जी के जीवन की क्या चर्चा करें, हर एक हिंदुस्तानी के दिल में वो बसती हैं और पूरे भारत ही नहीं बल्कि समूची दुनिया में इस नाम को हर एक इंसान अच्छी तरीके से जानता है। रानी लक्ष्मीबाई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद समूचे भारत में ही नहीं बल्कि वो नाम धीरे-धीरे पूरी दुनिया में चला गया। अंतिम समय तक अंग्रेज़ों के खिलाफ जहां पूरे भारत के एक से एक शासकों ने हथियार डाल दिए थे, वहां महारानी लक्ष्मीबाई ने किसी भी कंडीशन में अंग्रेज़ों के खिलाफ हार को नहीं माना और अंतिम समय तक लड़ते चली गई। और फिर उसके बाद तमाम कहानियां सामने आती हैं कि वो अंतिम समय में ख़त्म नहीं हुई, वहाँ से कूदी या तमाम तरीके के लोग तमाम तरीके की चर्चा करते हैं और तमाम किताबों में अलग-अलग कहानियों को लिखा गया है। लेकिन चलिए हम अंदर चलते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं कि आज भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद भी ये शानदार किला आज दो हज़ार तेईस में कैसा लगता है। तो चलिए चलते हैं अंदर की ओर। तो इस समय हम लोग अंदर की तरफ आ चुके हैं, जहां आप लोग देख सकते हैं इस मुख्य दरवाजे को मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा फोकस कर दें। ये मुख्य दरवाज़ा है जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में देश का एक ऐसा अध्याय जहां लिखा गया, जहां महारानी लक्ष्मीबाई अपने पूरे जीवन को इस तरीके से लोगों के सामने दिखा सकें कि वो इस भारत देश, इस आज़ाद भारत देश के लिए प्रथम स्वतंत्रता संग्राम जो अठारह सौ सत्तावन के दरमियान शुरू होता है। यहाँ भी मैं अपने कैमरामैन से कहा, कहूँगा दिखा दें, तमाम लोग हैं जो यहाँ आते हैं और ये शानदार इस किले का अवलोकन करते हैं, देखते हैं और आज भी अपनी नम आँखों से उस रानी का ऐतिहासिक नाम लेते हुए घर की तरफ जाते हैं जिस रानी ने हम लोगों के लिए आज अगर देश में ये आज़ाद पत्रकारिता है, अगर देश में आज तीन स्तंभ हैं, तो वो सब ऐसी ही महारानी लक्ष्मीबाई और उसके बाद ना जाने कितने क्रांतिकारी जो इस आग में समाप्त हो गए, लेकिन अंतिम समय तक लड़ते रहे और बस इसलिए लड़ते रहे कि उन्हें देश चाहिए, उन्हें आज़ादी चाहिए और उस आज़ादी को वो लेकर के रहे। भले ही अठारह सौ सत्तावन की क्रांति अठारह सौ सत्तावन में शुरू होती है और उसके ठीक सौ साल बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत देश को आज़ादी मिलती है। माफ़ कीजिए, नब्बे साल बाद। नब्बे साल बाद इस भारत देश को आज़ादी मिलती है और उसके बाद ये ऐतिहासिक रूप से पूरा भारत देश स्वतंत्र होता है और उस स्वतंत्र भारत में आज हम, आप, हम सब आज भारत, आज़ाद भारत में साँसें ले रहे हैं। और अगर वो आज़ाद भारत में आज़ाद साँसें अगर हम लोग ले रहे हैं तो उसमें महारानी लक्ष्मीबाई का एक बहुत बड़ा योगदान है। तो उसी पर आज हम लोग आप लोगों को दिखाने के लिए आए थे कि आज रात के टाइम भी कितना सुंदर ये किला लगता है और क्या-क्या यहाँ पर उत्तर प्रदेश सरकार हो, देश की सरकार हो, क्या यहाँ पर व्यवस्थाएं करके रखी हैं। तो इस समय हम लोग बिल्कुल अंदर हैं और मैं आप लोगों को ये दिखाना चाहूँगा, ये जो उस समय की स्वागत करने के लिए ये रखे गए हैं, जब महारानी लक्ष्मीबाई अठारह सौ सत्तावन के दरमियान, उस दरमियान जब लोग अंदर आया करते थे, उनके जो आगंतुक होते थे, जो बड़े-बड़े महानुभाव होते थे, वो अंदर आते थे, तो ये जो रखे हुए हैं सिलेंडर टाइप के, इन्हीं से लगातार उन लोगों का स्वागत किया जाता था। इनमें से फव्वारे छूटते थे और आगजनी के साथ एक शानदार उनका स्वागत हुआ करता था। और चलिए आगे की तरफ आप लोगों को ले चलते हैं, जहां काफ़ी सुंदरता है और इस सुंदरता को महारानी लक्ष्मीबाई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तक लगातार शानदार बना करके रखी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ती हुई अंतिम उन सांसों को इसी किले के भीतर छोड़ करके गई हैं, जहां आज भी हम लोग इस आज़ाद भारत में आज़ादी के साथ सांस लेते हैं।
और ये
वो यहाँ का फांसी हाउस है जहाँ आया करते थे क्रिमिनल, उनको फांसी दी जाती थी। हालांकि तमाम लोगों ने लिखा भी है, कुछ लोग ये कहते हैं कि महारानी लक्ष्मीबाई अठारह सौ सत्तावन के दरमियान भी फांसी देती रही। हालांकि कुछ लेखकों ने स्पष्ट तौर पर नहीं लिखा, उन्होंने कहा कि रानी इसके विरोध में थी और उन्होंने इस फांसी प्रथा को बंद करने का प्रयास किया और उसको बंद कर दिया। अब ये अलग बात है कि इतिहासकारों ने लिखा है इस चीज़ पर स्पेशली कह पाना कि क्या सत्य है क्या असत्य है ये बड़ा मुश्किल है, लेकिन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दरमियान ये फांसी हाउस हुआ करता था, यहाँ पर फांसी दी जाया करती थी। और मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा एक मिनट पीछे की तरफ दिखा दें, यहाँ पर क्रिमिनल बंद हुआ करते थे जो आ, आते थे फांसी के लिए। हालांकि उसके बाद ये मैं अंदर कहूँगा कैमरामैन से थोड़ा जूम करके अंदर फिल्मा दें, ये यहाँ से जो क्रिमिनल बंद हुआ करते थे वो अंदर होते थे और यहाँ से सीधे फांसी हाउस की तरफ रवाना होते थे। तो इस समय हम लोग खड़े हैं इस तोप के पास, इसको आप लोग देख सकते हैं। मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा अच्छी तरीके से फिल्मा दें। ये अठारह सौ सत्तावन के दरमियान की तोप है जो उस समय यूज की जाती थी और इस पर साफ तौर पर लिखा हुआ है, गंगाधर राव के काल की इस तोप की मुखाकृति सिंह संदृश है तथा इसके नेत्र एवं भौएं कलात्मक ढंग से बनाए गए थे। चलने पर यह तोप बिजली सी कड़क उत्पन्न करती थी, संभवतः इसलिए इसे यह नाम दिया गया। तोप के मध्य भाग पर तीन पट्टियों में विभक्त फूल पत्तियों एवं रस्सी के नमूने का सुंदर अलंकार है। इसकी कुल पाँच दशमलव पाँच जीरो मीटर इंटू वन दशमलव वन पॉइंट एट जीरो मीटर तथा व्यास ज़ीरो पॉइंट सिक्स जीरो मीटर है। गुलाम गौस खां द्वारा संचालित यह तोप तोप शत्रुओं को आतंकित करती थी। और गुलाम गौस खां के बारे में मैं आप लोगों को बता दूं, अंतिम समय तक वो रानी के साथ लड़ते रहे और जब रानी ने अंतिम समय में कहा कि अब हम लोगों का समय नज़दीक है गुलाम भाई और आप अपने घर की तरफ जाइए, तब गुलाम गौस खां ने कहा था, रानी कई गुलाम गौस खां मर जाएंगे तो पैदा भी हो जाएंगे, लेकिन अगर एक रानी गई तो दूसरी नहीं होगी। इसलिए जब तक गुलाम गौस खां के शरीर में प्राण हैं तब तक कि गुलाम गौस खां अंतिम समय तक लड़ते रह, लड़ता रहेगा और अंतिम समय तक गुलाम गौस खां साहब लड़ते रहे और लड़ते लड़ते अपने प्राणों को बलिदान करते कर दिया इस देश के ऊपर कहें या इस झांसी के ऊपर कहें या इस दुनिया के ऊपर कहें। जिसके बाद रानी लक्ष्मीबाई का नाम तो समूची दुनिया में गया तो गया, लेकिन साथ में एक नाम और जुड़ जाता है, गुलाम गौस खां था। तो इस समय हम लोग किले को घूम करके बाहर निकल चुके हैं, जहां लोग आते हैं और इस शानदार किले का अवलोकन करते हैं, नज़ारा देखते हैं। आज भी अठारह सौ सत्तावन के दरमियान इस किले का नाम समूची दुनिया में गया और उसके बाद यहाँ पर लोगों का उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद लगातार आना घूमना शुरू हुआ। आना तो दरअसल अठारह सौ सत्तावन के पहले भी था, जब राजा मनु यहाँ पर शासन किया करते थे। उसके बाद महारानी लक्ष्मीबाई एक ऐसा नाम आया जो पूरी दुनिया में चर्चित हो गया। तो किले से बाहर आए हैं भैया, कैसा लगा है देखने के बाद?
बहुत अच्छा लगा। अभी तीन चार साल में जो यहाँ किले के अंदर काम हुआ है वो बहुत ही लाजवाब देखने लायक हो गया है। और यहाँ पर जो लाइटिंग अभी लगाई गई हुई है, ये समथिंग दो हज़ार उन्नीस के पहले उन्नीस में ही लगाई गई है। और डेकोरेशन जो अंदर किया गया है, पुराना टाइम से लेकर अभी जो नए टाइम में बहुत कुछ बदलाव हो गया किले के अंदर। और दिन पे दिन टूरिस्ट यहाँ बढ़ते जा रहे हैं किले।
तो अभी अभी जो लगातार लोगों की संख्या है, आप कह रहे हैं लगातार बढ़ रही है, तो लगभग दिन भर में कितने टूरिस्ट यहाँ पर घूमने के लिए आते हैं?
हाँ बिल्कुल। हज़ारों की संख्या में आते हैं, हज़ारों की संख्या में, हज़ारों से भी ज़्यादा। यहाँ दिन में आइए तो जगह नहीं रहती है पार्किंग के लिए, गाड़ियों के लिए, लोगों को दूर दूर गाड़ी खड़ी करनी पड़ती है।
तो आप किले के अंदर आए, आपको सबसे अच्छी चीज़ इस किले के अंदर क्या लगी?
किले के अंदर गुलाम गौस खां साहब की जो तोप है वो अच्छी लगी है। इसके अलावा इसमें तो किला ही पूरा सुंदर है, इतनी सारी चीज़ें खूबसूरती से भरी हुई हैं।
चलिए, तो खैर लोग हैं जो आज भी हर एक चीज़ को सुंदर ही बताते हैं और दरअसल बताएं भी क्यों ना। अठारह सत्तावन का एक ऐसा नाम महारानी लक्ष्मीबाई जो हर एक भारतवासी के दिल में बसता है और आज भी इस किले का नाम समूची दुनिया में है। यही बताने के लिए आज हम लोग हाजिर थे आप लोगों के सामने झांसी से। आगे आप सभी लोगों से फिर होगी मुलाकात, तब तक आप सभी लोगों से निवेदन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन बटन दबा दें, जिससे आगामी कार्यक्रमों की जानकारी आप लोगों तक पहुंच सके। बहुत बहुत धन्यवाद आप सब। तो इस समय हम लोग किले को घूम करके बाहर निकल चुके हैं, जहाँ लोग आते हैं और इस शानदार किले का अवलोकन करते हैं, नज़ारा देखते हैं। आज भी अठारह सौ सत्तावन के दरमियान इस किले का नाम समूची दुनिया में गया और उसके बाद यहाँ पर लोगों का उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद लगातार आना, घूमना शुरू हुआ। आना तो दरअसल अठारह सौ सत्तावन के पहले भी था, जब राजा मनु यहाँ पर शासन किया करते थे। उसके बाद महारानी लक्ष्मीबाई एक ऐसा नाम आया जो पूरी दुनिया में चर्चित हो गया। तो किले से बाहर आए हैं भैया, कैसा लगा है देखने के बाद?
बहुत अच्छा लगा। अभी तीन चार साल में जो यहाँ किले के अंदर काम हुआ है वो बहुत ही लाजवाब देखने लायक हो गया है। और यहाँ पर जो लाइटिंग अभी लगाई गई हुई है, ये समथिंग 2019 के पहले उन्नीस में ही लगाई गई है। और डेकोरेशन जो अंदर किया गया है, पुराना टाइम से लेकर अभी जो नए टाइम में बहुत कुछ बदलाव हो गया किले के अंदर। और दिन पे दिन टूरिस्ट यहाँ बढ़ते जा रहे हैं किले।
तो अभी अभी जो लगातार लोगों की संख्या है, आप कह रहे हैं लगातार बढ़ रही है, तो लगभग दिन भर में कितने टूरिस्ट यहाँ पर घूमने के लिए आते हैं?
हाँ बिल्कुल। हज़ारों की संख्या में आते हैं, हज़ारों की संख्या में, हज़ारों से भी ज़्यादा। यहाँ दिन में आइए तो जगह नहीं रहती है पार्किंग के लिए, गाड़ियों के लिए, लोगों को दूर दूर गाड़ी खड़ी करनी पड़ती है।
तो आप किले के अंदर आए, आपको सबसे अच्छी चीज़ इस किले के अंदर क्या लगी?
किले के अंदर गुलाम गौस खां साहब की जो तोप है वो अच्छी लगी है। इसके अलावा इसमें तो किला ही पूरा सुंदर है, इतनी सारी चीज़ें खूबसूरती से भरी हुई हैं।
चलिए, तो खैर लोग हैं जो आज भी हर एक चीज़ को सुंदर ही बताते हैं और दरअसल बताएं भी क्यों ना। अठारह सौ सत्तावन का एक ऐसा नाम महारानी लक्ष्मीबाई जो हर एक भारतवासी के दिल में बसता है और आज भी इस किले का नाम समूची दुनिया में है। यही बताने के लिए आज हम लोग हाजिर थे आप लोगों के सामने झांसी से। आगे आप सभी लोगों से फिर होगी मुलाकात, तब तक आप सभी लोगों से निवेदन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन बटन दबा दें, जिससे आगामी कार्यक्रमों की जानकारी आप लोगों तक पहुंच सके। बहुत बहुत धन्यवाद।